Hello friends, welcome back to my youtube channel Sagar EV store. Dear friends, आज मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में कुछ प्रोडक्ट्स का रिव्यू करने जा रहा हूँ। असल में ये एक ऑर्डर आई थी आंध्र प्रदेश से, रेड्डी सर से। आ, उनका एक इलेक्ट्रिक स्पेयर पार्ट्स शॉप है वहीं पे उनके आंध्र प्रदेश में। तो उन्होंने हमारे स्टोर से कुछ प्रोडक्ट्स लिए है, ऑर्डर किया गया है। तो मैंने सोचा कि डिस्पैच करने से पहले एक बार आप लोग के साथ ये प्रोडक्ट, सारे प्रोडक्ट्स जो हमारे EV STORE में मिलती है, अगर इन सब में कभी, क्योंकि ये सब ऐसा मटेरियल है जो इजीली अवेलेबल नहीं भी होती है, और जब अवेलेबल होती भी है अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट या वगैरह अदर साइट्स पे, तो थोड़ी कॉस्टली रहती है। तो इसीलिए यहाँ हमारे स्टोर में रीज़नेबल प्राइस में आपको मिल जाएगी। होलसेल प्राइस तो कह नहीं सकते हैं, क्योंकि होलसेल में तो दे हम दे भी नहीं पाएंगे आपको कुछ प्रोडक्ट्स। तो खैर चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। रेड्डी सर ने जो जो लिया है उसका एक एक पार्ट्स का हम यहाँ पे आप लोगों को दिखाते हैं। वीडियो को शुरू करते हैं, यहाँ से शुरू करते हैं। सबसे छोटा चीज़ है एक्स टी सिक्सटी कनेक्टर, ये हमारे स्टोर पे अवेलेबल है। एक्स टी सिक्सटी इंफॉर्मेशन भी देते जाएंगे। एक्स टी सिक्सटी, सिक्सटी का मतलब होता है कि ये you can draw sixty amp of maximum current through this connector. आप सिक्सटी एम्प तक मैक्सिमम करंट जहाँ पे यूज़ होती है वहाँ पे ये कनेक्टर यूज़ करते हैं, करते हैं, कर सकते हैं। और ये एक्स टी नाइन्टी उसी के साथ जा रही है, एक पेयर, इसको एक पेयर कहते हैं। X T ninety, so you can use for when your current is of maximum ninety ampere. ये थोड़ी बड़ी साइज़ में आती है, मेल फीमेल। आ, ये दो हो गया। एक जंग, JUNCTION BOX उन्होंने लिया है, फाइव पोल में आती है, three for motor phase and two for power supply. इसको खोल के तो दिखाने का ज़रूरत नहीं है, आप लोग जानते ही है। JUNCTION BOX रहती है, फेज़ वायर्स पे यूज़ होती है, और दो मोटर केबल, सॉरी कंट्रोलर से जो पॉजिटिव नेगेटिव आती है वो साइड रखते जाते हैं, क्लियर करते जाते हैं। ये X T sixty and X T ninety connector is available, junction box is also available. ये उन्होंने एंटी थेफ्ट लिया है and this is compatible for all voltages forty eight, sixty and seventy two. इसके साथ आपको दो की मिल जाती है। इसका वायरिंग बहुत ही सिंपल रहती है। कंट्रोलर में ऑलरेडी वायरिंग रहती है, कंट्रोलर में ऑलरेडी वायरिंग रहती है।
ये इसका पहले ये दिखा देते हैं, ये अलार्म इसको कहते हैं। आ, इसमें आपको चाबी को नीचे रख देते हैं। ये इसका एंटीना सिग्नल की तरह काम करती है ये वाला। और ये पावर सप्लाई है, you can give 4860 और you can use it in 72 volt also. And this is for the signal wires, जो कंट्रोलर में सेम इसी तरह से आपको इसका अदर पोर्ट मिलती है, कंट्रोलर में लग जाती है। और इसका ये सेंट्रल लॉकिंग नहीं है। इसका फंक्शंस क्या-क्या रहती है, गाड़ी को आप ऑन कर सकते हैं, लॉक अनलॉक लॉक कर सकते हैं, अलार्म सेट कर सकते हैं और बजर बजा सकते हैं। पार्किंग जोन में अगर आपका गाड़ी बहुत ज़्यादा व्हीकल्स है तो आपको पहचानने में अपना गाड़ी दिक्कत होती है, तो आप जब ये दबाएंगे तो फिर इंडिकेटर्स जलने लग जाती है। ये इसको इस ये दो आती है चाबी, तो इसके साथ ये भी आ जाती है। ये अगर ज़रूरत है तो आप लगा सकते हैं, ज़रूरत नहीं है तो नहीं लगा सकते। और आप सोचेंगे फिर ये चाबी हमारा पास, हम लोग के पास ऑलरेडी चाबी रहती ही है, तो अगर आप इसको अपना व्हीकल में सेट करेंगे तो इसके साथ मैच हो जाएगी, नहीं तो आप अपना लॉक का जो रहता है चाबी इसके साथ बनवा सकते हैं। तो ये अलार्म एंटी थेफ्ट जिसको कहते हैं, ये भी उन्होंने लिया, इसको साइड कर देते हैं। Converter, DC to DC converter 20 amp, made in India. 20 amp अच्छी होती है 10 एम्प से, क्योंकि अगर गाड़ी में बहुत ज़्यादा 12 वोल्ट एप्लीकेशंस है, जैसे कि एलईडी लाइट हाई बीम का है, लो बीम का है, ज़्यादा वाट का है, तो 20 एम्प यूज़ करना बेटर रहेगी। क्योंकि अगर वहाँ पे बाई चांस अगर आपने 10 एम्प का यूज़ किया है और कोई एप्लीकेशन आपका 10 एम्प से ज़्यादा अगर करंट ड्रॉ करेगी तो वहाँ पे कंट्रोलर आपका बर्न हो जाएगा, सॉरी converter बर्न हो जाएगा। converter, इसको converter कहते हैं। इसका ये समझा देते हैं, यहाँ पे एक फ्यूज़ दिया गया है ताकि हाई करंट अगर फ्लो होती है 20 एम्प से ज़्यादा अगर फ्लो होती है तो आपका ये ख़राब नहीं होगी, ये फ्यूज़ पहले ही उड़ जाती है। ये फ्यूज़ को आप निकाल भी सकते हैं। चलिए अभी निकालते नहीं हैं। तो यहाँ पे इसका कनेक्शन आप देख सकते हैं। रेड इज़ फॉर, हाँ ये 12 वोल्ट में कन्वर्ट करती है। 48, 60, 72, 36 वोल्ट, 36 से 36, 48, 60, 72, 24 वोल्ट पे भी ये काम करती है। तो यहाँ पे red is for your battery positive and black is for the common for both 12 volt and for both the voltage which your battery is containing, and this yellow is 12 volt output. यही आपका मतलब ये बैटरी में कनेक्ट करना है, जो आपका अगर डीसी एप्लीकेशन आपको यूज़ करना है हेडलाइट वगैरह, तो ये और ये आपका बैटरी में जाएगी और ये 12 वोल्ट का आउटपुट पॉजिटिव देगी और 12 वोल्ट का नेगेटिव आप यही नेगेटिव में टैपिंग करके यूज़ कर सकते हैं। तो शायद कनेक्शन समझ में आ गया होगा, सिंपल ही है। चलिए इसको भी साइड रखते हैं। उन्होंने लिया है ये, <clears throat> इसको हम लोग हीट रेजिस्टेंस टेप कहते हैं और कैप्टन टेप भी कहते हैं। ये उन्होंने लिया है, इसको भी साइड रखते हैं। एक MCB उन्होंने लिया है, 40 एम्प का MCB जो लगती है। MCB का रोल क्या होता है, आ, बैटरी का जो पॉजिटिव और नेगेटिव रहती है, तो कभी कहीं व्हीकल में अगर शॉर्ट सर्किट होती है तो MCB ट्रिप कर जाती है। उससे क्या होता है कि बैटरी का BMS ख़राब नहीं होती है या बैटरी में शॉर्ट सर्किट होने का वजह से आग नहीं लगती है। तो MCB जो घर में भी यूज़ होती है, ये specially made for electric vehicle है। तो यहाँ पे एक इनपुट और एक आउटपुट है और यूनिपोलर है, इसमें पोलैरिटी का कोई ये इशू नहीं है। तो ये कहाँ पे लगती है वो हम बताते हैं। जब भी आप बैटरी का जो आउटपुट, जो रेड वायर, बैटरी का मेन रेड वायर आप इस पे लगाइएगा, उसके बाद यहाँ से आप ले लेंगे। तो उससे क्या होगा कि आपका जो मेन करंट होगा, बैटरी का जो करंट होगा, इसके थ्रू से जाएगा। तो अगर कभी भी यहाँ पे व्हीकल में, अगर यहाँ सामने व्हीकल है, अगर ये व्हीकल है और यहाँ पे आपका बैटरी है, मान मान लेते हैं फॉर इंस्टेंट, ये ऐसे रोल प्ले करती है। ये अगर बैटरी है, for an example this is a PG gland, अगर ये आपका व्हीकल है और ये आपका बैटरी है, तो बैटरी का पॉजिटिव यहाँ पे जाएगी और फिर यहाँ से थ्रू होकर के फिर मशीन में जाएगी, यानी कि व्हीकल में जाएगी। तो अगर कभी भी व्हीकल में कुछ शॉर्ट सर्किट या कुछ होती है या कोई शॉर्ट सर्किट या कुछ भी होती है, फॉल्ट होती है, तो ये ट्रिप कर जाएगी। और ये ट्रिप करने का मतलब है कि ये बैटरी से कनेक्शन इसको देना बंद कर दे।
तो इसीलिए इन दैट केस आपका बैटरी सेव हो जाएगी, बैटरी में कोई शॉर्ट सर्किट होने का चांस नहीं रहेगा। तो जब इसको उठा लिए तो इसको भी बता देते हैं। ये पीजी ग्लैंड कहते हैं, ये भी हमारे स्टोर में मिल जाती है। ये पीजी ग्लैंड हम लोग बैटरी पैक जब बनाते हैं तब आउटपुट टर्मिनल्स में यूज़ करते हैं। सिर्फ बैटरी पैक्स में नहीं, आप कोई भी डिवाइस बना रहे हैं तो बाहर जैसे निकालना रहता है वायर, तो इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे एक अच्छा लुक भी आती है और टर्मिनल सेफ भी रहती है, क्योंकि वायर को बहुत जन इस तरह से खींच देता है तो ये बचाव करती है। इन दैट केस ये आती है। <clears throat> नेक्स्ट आइटम पे बढ़ते हैं। उन्होंने ये स्पॉट वेल्डिंग का सर्किट लिया है हंड्रेड एम्प का, जो मैंने काफ़ी बार काफ़ी बार नहीं, एक बार रिव्यू किया है। ये हंड्रेड एम्प का D I Y spot welding timer and control current control board है। इसमें आपको display भी मिल जाती है। इसमें दो knob, one knob for you can control the time of the spot welding and this you can control the current. तो ये उन्होंने लिया है, हंड्रेड एम्प का है, क्योंकि forty amp is not reliable for a good spot welding and this is provided with an instruction manual. तो ये भी हमारे स्टोर पे मिल जाती है, इसको भी साइड कर देते हैं। अब चलते हैं, उन्होंने एक इन्वर्टर के लिए बी एम एस ऑर्डर किया है। Sixteen S forty eight volt hundred amp, discharge current hundred amp, charging current fifty amp. ये चार्जिंग करंट फिफ्टी एम्प कहने का मतलब है कि आप अगर बैटरी कोई बनाते हैं तो ये बी एम एस यूज़ करते हैं, तो वो बैटरी पैक का चार्जर पचास एम्पियर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। पचास एम्पियर का कम का चार्जर से आप चार्ज कर सकते हैं, उसका मतलब ये होता है। और डिस्चार्ज करंट कहने का मतलब कि आप का लोड हंड्रेड एम्प से ज़्यादा अगर होगा तब ये ख़राब हो जाएगी, हंड्रेड एम्प से कम का लोड रहेगा तो फिर ये नहीं जलेगी, प्रॉपरली काम करेगी जैसे काम करनी चाहिए। यहाँ पे एन टी सी दिया रहता है, टेम्परेचर सेंसर, और यहाँ पे इसका केबल रहती है। सिक्सटीन सीरीज़ का है तो सत्रह वायर रहती है इसमें, सेवनटीन वायर। ये black corresponds to the negative and first series, second series and so on up to sixteen. So this is good brand, Dali B M S, branded है, वाटरप्रूफ है। और इसका ये साइट पे आपको बता देते हैं, this is for your battery negative, यहाँ पे लिखा हुआ रहता है टर्मिनल। ये बैटरी का नेगेटिव में कनेक्ट करना है और ये लोड का नेगेटिव है। पी मीन्स लोड, एल होना चाहिए था है ना, लेकिन नहीं, <laughs> पी कहते हैं। ओके, लोड को पी से सिंबलाइज करते हैं। तो ये बीएमएस भी उन्होंने लिया है। ये वाटरप्रूफ बीएमएस है। चलिए बीएमएस भी हो गया, इसको भी साइड करते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट आइटम पे। ये फिलामेंट टेप उन्होंने लिया है 48 एम एम क्रॉस 50 मीटर का filament tape which is use for battery making process for binding the double layer battery packs और एंड ऑल्सो फॉर इपॉक्सी जब हम लोग लगाते हैं बाहर तो मेरे पास काफ़ी सारा बैटरी पैक्स पे वीडियो है तो बाहर जो इपॉक्सी हम लोग एजेस में लगाते हैं, एजेस को बाइंड या अच्छे तरह से करती है, तो ये सॉरी फिलामेंट टेप भी उन्होंने लिया है। तो ये भी हमारे स्टोर में मिल जाती है। कुछ भी आपको अगर ज़रूरत पड़े इलेक्ट्रिक व्हीकल का स्पेयर पार्ट्स तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर ऊपर दिया रहता है और डिस्क्रिप्शन में भी रहता है। चलिए नेक्स्ट आइटम पे बढ़ते हैं। ये display है, काफ़ी सुंदर display ये आती है। <coughs> ये यूनिवर्सल है, it works on 48 volt, 72 volt and 60 volt also. यहाँ पे वोल्टेज चूजिंग वायर दिया है, अगर आप कनेक्ट करते हैं तो ये 48 और 72 वोल्ट पे चलेगी, अगर डिस्कनेक्ट करते हैं तो ये 60 वोल्ट पे चलेगी। ये display बहुत ज़्यादा सेल हुआ है हमारे स्टोर से, क्योंकि ये display का जो लुक रहती है इस पे बहुत सारे फंक्शंस है। इस पे ऑन करके दिखाना चाहिए था। आ, हम इमेज डाल देते हैं इस पे क्या क्या फंक्शंस है। अभी ऑन करना तो सप्लाई देना पड़ेगा, तो खैर अभी करते नहीं हैं। तो चलिए पहले इसका बता देते हैं इसमें क्या क्या शो होगी। इसमें वोल्टेज लेवल भी है, हम इमेज शेयर कर देते हैं। इसमें वोल्टेज लेवल भी है, बैटरी लेवल भी है, और यहाँ पे आपको स्टेटस भी दिखाई देती है, इंडिकेटर का, लेफ़्ट राइट फ्रंट लाइट का, चार्जिंग का। अगर आपका बैटरी बहुत कम होने वाली है तो वो भी इंडिकेट करती है। रेडी का, रेडी मतलब यहाँ पे लिखा है, शायद देख नहीं पाए होंगे। तो यह है, यहाँ पे और भी बहुत स्पीड दिखाती है, डायनामिक में भी और डिजिटल में भी। टेम्परेचर सेंसर है, ये टेम्परेचर सेंसर है। ये टेम्परेचर सेंसर को आप अपने बैटरी पैक में भी ले जा कर के लगा सकते हैं, क्योंकि उसी के लिए बनी रहती है। क्योंकि अगर ज़्यादा हीट हो जाने पे गाड़ी ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाती है, क्योंकि थर्मल हीटिंग का वजह से फिर बैटरी पैक्स में आग लगने का चांसेस रहती है। In case of lithium ion phosphate में कभी आग नहीं लगती है, ये ध्यान रखिएगा।
इसका आउटपुट टर्मिनल्स हम बता देते, बहुत ही सिंपल है। इसमें green and black is for the supply, green और ब्लैक जो मिलेगा वो सप्लाई का है, और वाइट जो है वो स्पीड का है, और बाकी रेस्ट तीन 12 volt supply left right and front light indication के लिए है। बहुत ही सिंपल ये आ, रहता है। इसका वायरिंग डायग्राम अगर आप लेंगे तो वायरिंग डायग्राम आपका व्हाट्सएप में शेयर कर दिया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये उन्होंने साइन वेव कंट्रोलर लिया है खेतान ब्रांड का। ये बहुत ही अच्छा कंट्रोलर माना गया है, क्योंकि मैंने भी इसको अपना स्कूटी में जब लगाया तो स्पीड थोड़ा मेरा इंक्रीज़ हुआ है। वैसे मेरा 250 वाट का स्कूटी है हीरो ऑप्टिमा डी एक्स, तो मैंने कंट्रोलर जब चेंज किया था तो यही ब्रांड का मैंने लगाया था, तो पिकअप स्पीड मेरा थोड़ा बढ़ा है, फाइव के एम पी एच तक शायद बढ़ा है, क्योंकि हम चलाते हैं तो हमें पता है। ये sine wave controller pure sine wave तो नहीं है, लेकिन परफॉर्मेंस काफ़ी उम्दा है। इसमें बहुत अच्छा फंक्शंस आपको दिया गया है। अगर आपका मोटर गियरलेस है, जो कि सारी स्कूटर्स, स्कूटी के मोटर्स गियरलेस ही आती है, कोई कोई शायद विद गियर आती है, तो जो गियरलेस मोटर रहती है उसमें एक फंक्शन बहुत अच्छा रहती है कि वो रिवर्स भी जाती है। तो अगर आपका स्कूटी है तो ये कंट्रोलर अगर आप लगाते हैं तो उसमें आपका एक रिवर्स फंक्शन भी मिल जाती है और थ्री स्पीड मोड का भी फंक्शन मिल जाती है। चलिए इसका जल्दी जल्दी एक आपको इन्फॉर्मेशन दे देते। सभी पे लेबलिंग किया गया है तो कंट्रोलर में वायरिंग का कोई चिंता नहीं है। एक एक करके हम बताते हैं। ये yellow, blue and green is for the motor phase, this red is for the battery power supply and जो कि MCB के थ्रू से जाना चाहिए, वही हम बता रहे थे। MCB पे ये लगेगी पहले, उसके बाद जो MCB का ये साइड पे MCB लगेगी और यहाँ से बैटरी के लगेगी। और ये है आपका बैटरी नेगेटिव हो गया ख़त्म। ये सारा हम समझाते हैं। ये जो भी भाई हमारे लिए है, बहुत सारा सेल हुआ है। तो कंट्रोलर का अगर वायरिंग नहीं समझ में आया तो ये वीडियो आप देख सकते हैं। हमारा वीडियो अंत तक देखिएगा क्योंकि बहुत सारा इन्फॉर्मेशन हम बताते हैं। ये है HALL SENSOR, मोटर का HALL SENSOR. ये पांच वायर आप पहचान लेंगे HALL SENSOR। ये जो एक पतला ऑरेंज वायर है ये इग्निशन है, की लॉक, मतलब आप इसको पॉजिटिव बैटरी से देंगे तभी जा कर के ये ऑन होगी, ये की लॉक इग्निशन की।
This one is, it is written over here reverse. इसको आप अगर शॉर्ट करेंगे तो जब तक शॉर्ट रहेगी तब तक एक्सिल, जब तक ये आप शॉर्ट करेंगे और एक्सीलेटर देंगे तब तक आपका गाड़ी रिवर्स डायरेक्शन में जाएगी। तो रिवर्स फंक्शन भी है। और फिर जब ये डिस्कनेक्ट कर देंगे तो फिर वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। ये सिंगल वायर जहाँ पे ऐसा आपको मिलता है वो स्पीड सिग्नल वायर है, जो कि मीटर में वायर यहाँ पे, यहाँ पे जो वाइट कलर का जो वायर है वो इस वायर में जाती है। अगर आपका कंट्रोलर में और भी एक क्वायरी आती है कि भैया हम लोग का कंट्रोलर में स्पीड वायर नहीं है, तो स्पीड वायर अगर नहीं है तो आप कोई भी मोटर फेज़ में मीटर का वायर, जो signal wire, speed signal wire, meter का वायर आप कोई भी थ्री फेज़ में कनेक्ट करेंगे तो वो स्पीड आरपीएम दिखाने लग जाएगी। तो यहाँ पे तो दिया हुआ है, आप इसी में कनेक्ट कर सकते हैं। आगे चलते हैं जल्दी जल्दी, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। ये है थ्री स्पीड का, इसमें थ्री स्पीड का स्विच अगर आप देंगे तो गाड़ी तीन स्पीड में चलती है। जैसे कि आप जानते हैं, आ, क्या कहते हैं, लो मीडियम हाई, वो स्पीड में चलेगी। थ्री स्पीड है ये, थ्री स्पीड। इसमें बस स्विच लगाना है, थ्री स्विच। जैसे कि ये थ्रॉटल, ये थ्रॉटल के साथ ही समझाना चाहिए था, ये थ्रॉटल भी उन्होंने लिया है। तो ऐसा स्विच थ्री स्पीड, ये देखिए यहाँ पे होगा, यहाँ पे तो इंडिकेटर का है, इसी को यूज़ कर सकते हैं। ये फर्स्ट, ये सेकेंड, ये third, first second third, three speed switch है। तो ये थ्री स्पीड स्विच हो गया। ये नॉर्मली जो आप जानते हैं green, red, green and black for throttle. Throttle का ये black is positive, green is signal wire and red is positive five volt आती है कंट्रोलर के थ्रू से। आगे बढ़ते हैं, सब में लिखा हुआ है तो कोई आपको हिचक नहीं है समझना। लो लेवल इसका मतलब है ब्रेक। अगर इसको आप शॉर्ट करेंगे, मतलब जो कि ब्रेक लीवर से शॉर्ट होती है, ये ब्रेक लीवर जब आप प्रेस करेंगे वो ब्रेक लीवर का वायर यहाँ पे हम लोगों को लगाना रहता है। ओके, और आगे चलते हैं। ये जो एक एक्स्ट्रा वायर पर्पल वायर है, ये स्पीड वायर नहीं है, रिमाइंडेड, स्पीड वायर नहीं है, ये है हाई लेवल ब्रेक, अचानक से ब्रेक लगाने के लिए। तो इसको 12 वोल्ट सप्लाई देना रहता है। 12 वोल्ट सप्लाई अगर आप इस पॉजिटिव 12 आप इस पे अप्लाई करते हैं तो आपका जो मोटर बंद होगी। इसमें और लो लेवल में क्या अंतर है, इसमें आपका नॉर्मली धीरे से मोटर बंद हो जाएगी, स्मूथली, स्मूथ ब्रेक लगेगी, स्मूथ कट ऑफ हो जाएगी। लेकिन इसमें आप देंगे तो जैसे कि स्टार्टिंग करते हैं तो एक झटका से टॉर्क से स्टार्ट होती है, तो वैसे ही एक टॉर्क से ये ब्रेक लग जाएगी। तो इसका यूज़ ना किया जाए तो ही अच्छा है फॉर सेफ राइडिंग। <clears throat> ये है सेल्फ स्टडी। सेल्फ स्टडी कहने का मतलब है कि अगर आपका कंट्रोलर कुछ एबनॉर्मल वे में चल रही है तो एक बार आप इसको एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर देंगे और फिर हटा देंगे तो वो चलने लग जाएगी। ये कंपनी द्वारा देती है। अगर कुछ फॉल्ट हो जाती है या एबनॉर्मल हैंग हो जाती है कंट्रोलर, तब यूज़ करते हैं। और यही है एंटी थेफ्ट का। ये एंटी थेफ्ट का पावर सप्लाई है और ये सिग्नल जो कि था यहाँ पे हमने आपको दिखाया था, अगर दिखा रहे हैं ये सेम है। देखिए, this black and red goes to this and this wire will go to this signal wire. ये सिग्नल वायर है, ये सिग्नल वायर मैचिंग ही आती है, बस लगा देना है। तो कुछ भी नहीं बचा, अब ख़त्म। उन्होंने कुछ इंसुलेटर रिंग 18650 के लिए भी लिया है। उनका दुकान है आंध्र प्रदेश में, तो इसीलिए इतना सारा सामान वो हमसे ले रहे हैं। थोड़ा थोड़ा ही ले रहे हैं क्योंकि अभी उनका स्टार्टिंग बिजनेस है इस फील्ड में। उन्होंने एक ये बहुत अच्छा और हाई क्वालिटी का आ, इसको एक्सीलेटर कह सकते हैं, हम THROTTLE कह सकते हैं। ये देख सकते हैं आप, इसके सेट आती है। ये ये राइट साइड का है, ये THROTTLE है। यहाँ पे आप मिरर भी प्लेस कर सकते हैं, मिरर के लिए थ्रेडिंग दिया गया है। और ये काफ़ी हाई क्वालिटी में ब्रेक लीवर है। यहाँ पे स्विच है, देखिए, वही जो ब्रेक का ऑटो कट काम करती है। यहाँ पे बहुत सारा स्विचेस है। ये ये हॉर्न के लिए नहीं है, ध्यान दीजिएगा, ये हॉर्न के लिए नहीं है, क्योंकि आप ज़रा खुद ही सोचिए, जब आप गाड़ी चलाते हैं तो एक्सीलेटर लेते हैं तो ये हाथ से हॉर्न दबाना मुश्किल रहती है। हॉर्न ये है, लेफ्ट साइड में हमेशा रहती है। अब एक हीरो ही कंपनी का पता नहीं क्यों राइट साइड में भी हॉर्न का दे देता है, वो क्यों यूज़ है वो आज तक मुझे भी नहीं पता चला है। हमेशा हॉर्न लेफ्ट साइड में रहती है। यहाँ पे आप इसको हाई बीम लो बीम, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तीन है। आप गाड़ी चलाते होंगे तो समझ ही जाएंगे और इसको अपने तरीके से यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे तीन स्विच मिल जाती है। इसको आप थ्री स्पीड मोड में भी यूज़ कर सकते हैं।
इसको आप हाई बीम लो बीम, हाँ ये हाई बीम और लो बीम इसमें यूज़ करेंगे तो हो जाएगा। इसमें one two three speed use करेंगे, अगर वो कंट्रोलर लेते हैं तो इसमें one two three speed use करेंगे तो हो जाएगा। ये रिवर्स में काम आएगी, क्योंकि रिवर्स में तो ये पुश बटन है, रिवर्स में तो अब आप पीछे तो गाड़ी थोड़ा मोमेंटरी ही आदमी लोग पुश करता है, तो पुश करके जैसे ही छोड़ देंगे तो फिर वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में ही हो जाती है। अब चलते तो जाना नहीं है, इसलिए ये कंटिन्यूस ऑन वाला नहीं है। जैसे आप ये दबा करके एक्सीलेटर लेंगे तो आपका गाड़ी पीछे जाएगी, फिर जैसे छोड़ देंगे और तो गाड़ी आगे बढ़ने लग जाएगी। इसका लेफ्ट में भी आपको आती है स्विचेस। स्विचेस का बहुत प्रॉब्लम रहती है, तो यहाँ पे काफ़ी स्विच दिया गया है। ये तो इंडिकेटर का है, ये हॉर्न का है और ये लाइट का है। यहाँ पे भी मिरर आप लगा सकते हैं, इसके साथ लेफ्ट ग्रिप भी आती है। तो इसको भी करते हैं साइड। अब सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, ये कपलर्स बहुत डिमांड में रहती थी, तो इसीलिए मैंने सोचा, ये मेरे पास पहले से रहती थी लेकिन मैंने कोई वीडियो नहीं बनाया था, तो आज मौका मिला है बनाने का। ये देखिए, टू पिन का भी मिल जाएगा हमारे पास, मेल फीमेल थ्री पिन का भी मिल जाएगा इन एनी क्वांटिटी। ये नाइन पिन का है मेल फीमेल, और ये सिक्स पिन का है। Two three six and nine pins are available in pair for male and female. और इसके साथ पिन आती है। उन्होंने ये हंड्रेड पीसेस में हमसे ऑर्डर लिया है, hundred pieces each, two two pin male female और थ्री पिन। एक साइड रखते हैं ताकि आपको समझ में आए। ये टू पिन है, ये थ्री पिन है, मेल फीमेल है दोनों, ये आप देख सकते हैं। इसको अगर ऐसे करेंगे तो ये टू पिन, थ्री पिन और ये सिक्स पिन और ये नाइन पिन। काफ़ी यूज़ होती है, मिलती नहीं है। और इसके साथ ये पिन्स, इसका एक मिल मेल के लिए अलग आती है, फीमेल के लिए अलग पिन आती है। उन्होंने हंड्रेड हंड्रेड ऑर्डर किया है, ये हंड्रेड पीसेस, ये हंड्रेड में pair, sorry hundred pair, hundred pair, hundred pair and hundred pair. तो ये कपलर्स अगर, क्योंकि जो कंट्रोलर आपको रहता है और कंट्रोलर को फिर काटना पड़ता है वायर जोड़ने के लिए, तो वो चीज़ बेटर नहीं है, प्रोफेशनल नहीं है, एक तरीका नहीं है। क्योंकि अगर आप बाई चांस यही कंट्रोलर लेते हैं और आपके पास कपलर नहीं है तो फिर वो ढूंढना मुश्किल तो नहीं, नामुमकिन हो जाती है। और अमेज़ोन से आप आप मंगाएंगे तो बहुत महंगी पड़ जाती है। तो वैसा कपलर्स आप ले सकते हैं।
हमारे स्टोर से। तो इतना ही प्रोडक्ट्स था, उन्होंने ऑर्डर किया था। तो शायद इन प्रोडक्ट्स में कभी भी आपको कुछ भी चीज़ ज़रूरत पड़े तो मुझे स्क्रीनशॉट करके भेज सकते हैं मेरे व्हाट्सएप नंबर पे और डायरेक्टली हमें वहाँ पे प्राइस आप पूछ सकते हैं, क्योंकि प्राइस हम इसलिए नहीं बताते क्योंकि आज इसका प्राइस कुछ और है तो कल कुछ और होगा। So thank you friends for watching this video and thanks for the support from the very first beginning. आप लोगों ने सौ मेरा बहुत साथ दिया है, क्योंकि मुझे पता चलता है फीडबैक से, और हमारा स्पेशली बैटरी मेकिंग है और सिर्फ बैटरी मेकिंग ही नहीं, सारे ईवी स्पेयर्स का पार्ट्स हम ऑलमोस्ट जो जो लगती है वो हम सेल करते हैं। अगर आपको इनमें से कुछ भी चीज़ चाहिए रहेगी तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, प्राइस आपको वहीं पे बता दिया जाएगा। So thank you friends for watching and please do subscribe my channel. Thank you.